हत्या के प्रयास के मामले में फरार आरोपी को पुलिस ने 24 घंटे के अंदर किया ग्रफतार पहड़ी अनुवाग के चर्च विथाना पुलिस ने हत्या के प्रयास के मामले में फरार आरोपी को 24 घंटे के अंदर ग्रफतार करने में सफलता हासल की है जानकारी के नुसार एक चुलाई 2024 को ग्राम शामपुरा के फरियादी राम भजन कुश्वा के द्वारा रिपोर्ट की गई कि आरोपी राजा राम कुश्वा ने उसके चचेरे भाई शिवराज कुश्वा की सिर में जान से मानने की निया से कुलहाडी मारी जिससे उसके सिर में गंबीर चोटाई है एवं गारोपी ने मा बहन की अश्लिल गालिया दी वह उसे जान से मानने की धंकी दी वही रेपोर्ट पर से थाने पर आरोपी के खिलाफ हत्या के प्रयास है तन्यधारों में केस तर्शकर बिवेशना मिलिया महीं जोगर घायल का मैडिकल परिक्षन कराए गया है जो अगर उपचार है तो मैडिकल कॉलेश शिप्पुरी में भरती कराए गया है इसी दोरान धानापरवारी चर्श हरिशंकर शर्मा को मुकबिर दोरा सूचन पराप्त हुए कि प्रकरण का आरोपी हिनोतिय तरहे पर किसी साधन के इंतजार कर किसी साधन से भार फरान होने की फ्राक में जान को ख़़ञा है मुगबिर की सुजना पस सक्रेता दिखाती हो थाना प्रवारी हरी शंकर शर्मा दोरा मैफोर्स के साथ जोकार आरुपी राजराराम पुत्र बुजवल कुश्वा उम्र पैतालस साल निवासी घ्राम श्यामपुरा थाना चर्च को ग्रफतार कर वैदाने कारिवाई की गई उसके उपरांत नैले पेश कर जेल भीशतिया क्या है सरानी भूमिका उक्तारोबी की ग्रफतारी में थाना प्रवारी जर्च अरिशंकर शर्मा एसाई अनिल शर्मा आरकशक सुनील विमर रमाकांत पराशर नवीनाथ जाट ब्रजराश रावत रफी खान राम अफतार वजे खर्यादी राम बजन कुसवा अपने चचेरे भाई सिवराज को गंबी दालत में घाल लेके आया था उसने आके बताया कि उसके गाउं के राजाराम कुसवा ने उसके सिर में जान से मानने की नियस से कुलारी मारी है उसका तबकाल बार बी एनेस जो नया कानून आय है 307 की जगे पे बी एनेस की धारा एक सो मोमेट पकड़न कायम कर मजरू को तबकाल वेडिकल उप्चार एकी भेजा गया जो अभी जिलाचे के मेडिकल कॉलेज श्यूत्री में भरती है जिसमें मामला गंबीर किश्मका है हमारे कुले सदीक्षक स्रीमान अमन सिंग राट साथ द्वारा एवं अत्रित फुजले साधिक्षक महदय स्री संजीव मुले साथ एवं स्ट्योपी महदय पौरी स्री स्री सिंग दोजरिया साथ के सक्त निर्देश प्राप्त हुए कि मामला गंबी है सीग रच सीग आरूपी की गिरफतारी की जाए प्रकरण में शंपू व्यदानिक कारवाई की जाकर आरूपी को नियाला फेस्टी अलागा